अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम लीप ईयर यानी कि लीप साल क्या होता है इसके बारे में तफसील से मालूमात हासिल करेंगे। तो बच्चों, जैसा कि आपको इससे पहले बताया गया है, मैंने ज़िक्र किया था ग्रेगोरियन कैलेंडर के बारे में। तो ग्रेगोरियन कैलेंडर में एक साल का वक्फ़ा तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे का होता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटा। अब आप अगर देखो कि ये छः घंटा जमा छः घंटे पर जमा छः घंटे जमा छः घंटे, इस तरह से चार मरतबा अगर आपने इसको जमा किए तो आपके पास हो जाएंगे चौबीस घंटे। और चौबीस घंटे से कुछ याद आया? चौबीस घंटे का एक यौम, एक दिन होता है। तो हमारी ज़मीन को सूरज के अतराफ़ गर्दिश करने के लिए तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे लग रहे हैं। तो अगर ये चार साल तक गर्दिश करेगी तो छः घंटे छः घंटे जमा करेंगे हम तो ये कुल मिलाकर एक यौम ज़ायद हमारे पास हो जाएगा। तो ये एक दिन को कहाँ पर हम एडजस्ट करेंगे, कहाँ पर उसको फिक्स करेंगे? तो हमने इसे कैलेंडर में एक जगह दी है, उसी को हम कहते हैं लीप साल। हर चार साल के बाद हम फरवरी के महीने में उनतीस दिन मनाते हैं। आप कैलेंडर उठा कर देखो तो आपको इस चीज़ का इल्म हो जाएगा कि हर चार साल के बाद एक साल, ऐसे तो फरवरी में अट्ठाईस दिन ही होते हैं, लेकिन जब लीप ईयर होगा, लीप साल होगा, उस वक्त फरवरी में उनतीस दिन होते हैं। जैसे कि दो हज़ार चार में लीप साल था, अब उसके चार साल बाद दो हज़ार आठ में, दो हज़ार आठ के बाद दो हज़ार बारह, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार बीस, फिर उसके बाद अब कब आएगा लीप साल? जी हाँ, दो हज़ार चौबीस में लीप साल होगा। तो इस तरह से हर चार साल के बाद लीप ईयर यानी कि लीप साल होता है, लंबा साल होता है। और ये इसे लीप ईयर इसलिए कहते हैं क्योंकि फरवरी के महीने में आमतौर पर अट्ठाईस दिन होते हैं, लेकिन लीप ईयर में अट्ठाईस की बजाय उनतीस दिनों का शुमार किया जाता है। तो इसके बाद आप लोग इसे कैलेंडर में भी एक मरतबा तफ्तीश कर लीजिए कि आपको सर ने जो बात बताई है क्या वाकई में ऐसा होता है या वाकई में ऐसा हुआ है। आपके पास मोबाइल है, आप मोबाइल में भी सर्च करके देख सकते हैं। ठीक है, लीप ईयर के बारे में इतना ही। अब हम हमारे अगले टॉपिक पर बढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि पिछली जमातों में हमने पढ़ा है कि ज़मीन का महवर साढ़े तेईस दर्जा झुका हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पर दिन और रात और मौसम मसावी नहीं होते। यहाँ पर अगर हम ग्लोब की मिसाल लें तो आपको समझ में आएगा, हमने देखा कुतुबी शुमाली एन और कुतुबी जुनूबी एस। तो यहाँ पर होता यह है कि शुमाली हिस्से में यानी ऊपरी हिस्से में 22 मार्च से 23 सितंबर, जी हाँ 22 मार्च से 23 सितंबर में सूरज की रोशनी शुमाली हिस्से पर ज़्यादा पड़ती है, जिसकी वजह से वहाँ पर हरारत ज़्यादा होती है, यानी कि गर्मी ज़्यादा होती है। और इसके बरक्स तेईस सितंबर से जुनूबी हिस्से में तो अब हम जुनूबी हिस्से का अगर ज़िक्र करें तो यहाँ पर तेईस सितंबर से बाईस मार्च तक रोशनी, सूरज की रोशनी यानी कि सूरज की हरारत ज़्यादा पड़ती है, तो यहाँ पर गर्मी का मौसम उस वक्त होता है। आपकी दरसी किताब में एक सवाल दिया गया था कि अमीन को अपनी दादी को ऑस्ट्रेलिया लेकर जाना है और उसकी दादी को सर्दी से तकलीफ़ होती है, तो वो ऑस्ट्रेलिया में किन अय्याम में, किन दिनों में जाए। तो इसका अंदाज़ा आप इस तरह से लगा सकते हैं कि आप, ये सवाल आपके लिए है कि वहाँ पर 22 मार्च से 23 सितंबर के दरमियान मौसम गर्मा होगा या मौसम सरमा होगा, यानी सर्दी का मौसम होगा या गर्मी का मौसम होगा, उस लिहाज से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि जिस तरह से ज़मीन अपने महवर पर गर्दिश करते हुए सूरज के अतराफ़ में गर्दिश करती है, तो मैंने अभी आपको तज़किरा किया चांद का, तो ये जो चांद है ये सिर्फ़ और सिर्फ ज़मीन के अतराफ़ में गर्दिश करता है। अब आगे आने वाले टॉपिक में हम पूर्णिमा और अमावस इसके बारे में भी मालूमात हासिल करेंगे। पूनम, पूर्णिमा यानी कि पूनम कहते हैं उस हालत को जब आसमान में चांद मुकम्मल तौर पर नज़र आता है, रोशन नज़र आता है, उसे पूनम कहते हैं। अमावस जब आसमान में आपको चांद बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा, वो धीरे धीरे घटते हुए ख़त्म हो जाता है, नज़र नहीं आता है, उस हालत को अमावस कहते हैं। उसके बाद हम कमरी महीना और कमरी दिन भी देखेंगे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।